How are you friends? कैसे हैं आप? I hope you are good and fine आज की वीडियो में एक practical problem की बात करेंगे practical problem क्या है? कि unmarried couples काफी बार ऐसा हुआ है कि वो जो है hotels में stay करते हैं और उनके मन में ये डर रहता है कि क्या हमारा hotel में stay करना legal है या illegal है? क्या वहाँ पे police ना आ जाए? अगर police आ गई उनको rest कर लेगी क्या police rest कर सकती है? और क्या आप police वाले ने अगर आपको rest कर लिया तो आप क्या करोगे? ये सारे question के answer आपको इसी वीडियो में मैं आप देने वाला हूँ अगर आप हमारे चैनल पे नई है सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को लाइक करें इस वीडियो को ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर रहा हूँ आपके पास उसकी notification आए उसको देख सको बैल आइकन दबाना मत बूलिएगा चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी से सबसे पहले फ्रेंड्स जो unmarried couples होते हैं वो hotel में stage अप करते हैं उनके मन में जो मैंने पीछे आपको questions पताई ये सारे उनके मन में होते ही होते है सबसे वहला question ये ही होता है उनके मन में क्या हम hotel में stay कर रहे हैं तो ये legal है या illegal है मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो हमारी माननीय supreme court है उन्होंने living relationship को यानि कि अगर लड़का और लड़की साथ में रह रहे हैं एक ही घर में बिना शादी के वो भी एक valid कर दिया है supreme court ने उसको भी fundamental right यानि कि मूल अधिकार का दरजा दे दिया है अंडर article 21 of Indian constitution जो living relationship है वो एक valid माना जाएगा और जो लड़का और लड़की की आपसी सैमती है कि वो जो है living relationship में रहना जाते हैं या नहीं रहना जाते इसमें society जो है interfere नहीं कर सकती अब बात करते हैं लड़का और लड़की unmarried हैं और वो जो होटल रूम्स में जाते हैं क्या ये legal है या illegal है देखें दोस्तों अगर हम society की बात करें अगर society के mindset से सोचें तो ये गलत है society इसको sept नहीं करेगी कि unmarried couple जो हैं वो होटल रूम में कठे रहें लेकिन अगर हम कानून की बात करें तो अगर living relationship को supreme court ने fundamental right दरजाद दे दिया है तो जो है legal जैसे कि हम stay करेंगे होटल में तो वो भी एक तरह से legal ही होगा simple शब्दों में जी हाँ ये legal है आप जो unmarried couple हो आप होटल में जाके stay कर सकते हो इसके साथ ही ध्यान में रखने वाली ये बात है कि अगर आप होटल में आप unmarried हो और होटल में जा रहे हो stay करने के लिए तो आप जो है major होने चाहिए यानि कि 18 साल से उपर आपकी age होने चाहिए लड़के की भी और लड़की की भी अगर आप major हो आपके पास identity proof है तो आप होटल में जाकर stay कर सकते हो होटल वाला भी जो है आपको मना नहीं कर सकता उके उन्मेरिट जितने भी कपल होते हैं वो होटल में जाते हैं उके उनको ID proof शो करना पड़ता है होटल वाले उनसे ID proof मांगते ही मांगते हैं होटल जो होते हैं वो जो minor persons होते हैं यानि कि 18 साल से कम वाले उनको होटल प्रोवाइट नहीं करते अब यह भी बात है कि क्या पुलिस आपको रेस्ट कर सकती है या नहीं कर सकती देखें दोस्तों अगर हम बात करें आई पी सी की इंडियन पिनल कोर्ट की जहां पे सारी पनिशमेंट्स बताई गई हैं इंडियन पिनल कोर्ट की एक दारा है दारा 294 उसमें अफसीन एक्ट बताया गया है यानि कि अशलील हरकते बताई गई है अगर कोई पब्लिक प्लेस में अफसीन एक्ट यानि कि अशलील हरकते करता है तो उसको तीन भीने की सजा हो सकती है साथ में उसको फाइन भी लग सकत प्राइवेट प्रोपटी में कोई भी तीसरे व्यक्ति के पास यदिकार नहीं है कि वो उनकी प्रोपटी के बीच में इंटरफियर करें और पुलिस वाला भी जो है उनको अरेस्ट नहीं कर सकता अगर वो प्राइवेट प्लेस में है तो उनको अरेस्ट करना नहीं बनता वो जो मर्जी करे वो उनका परसनल मैटर है कपल्स का परसनल मैटर होगा वो रूम में जो मर्जी करे पुलिस वाला उनको रेस्ट नहीं कर सकता अब बात करते हैं फिर भी आप जो है रूम में हो और पुलिस जो है आपके दरवाजे को नो करती है तब आपको क्या करना चाहिए जब पुलिस आती है दरवाजे को नो करती है पहली बात तो यह है, पूलिस ऐसे आ ही नहीं सकती, उनके पास कोई अधिकार नहीं होता, कि वो किसी की private property में, personal life में interfere करे हमारे पास right to liberty भी है, right to privacy भी है, ये भी हमारा fundamental right है, ये भी आपको ध्यान में रखना चाहिए सब अगर पुलिस आपके दर्वाजे को नो करती है और आप अंदर हो आपको गब्राना नहीं है आपने दर्वाजा उपन करना है पुलिस आपसे नाम पुछेगी आपका ड्रेस पुछेगी जो जो पुछेगी आपको उसको पुलिस वाले को बताना है अगर आप नाम पता देने से इंकार करते हो और उससे जो है गाली गलोच करना स्टार्ट करते हो उससे जबलस्ती स्टार्ट कर देते हो वो आपको रेस्ट भी कर सकता है इस कंडिशन में कि अगर आपने उसको नाम पता बताने से मना करा तब आप पुलिस वाला जो है आपको रेस्ट कर सकता है उसके पास यह पावर है सेक्शन 42 CRPC में अगर आप law student हो या फिर आप advocate हो आप मेरी बात से agree करते होगे कि अगर हम public servant को अपना नाम पता देने से इंकार करते हैं तो वो आपको रेस्ट करके रख सकता है डिटेन कर सकता है लेकिन अगर पुलिस वाला आप से जो है आपका नाम पता पूछता है आप उसको बता रहे हो सास में आपने क्या करना है उस पुलिस वाले की video recording करनी है या फिर कुछ pictures collect कर लेनी है जब वो आप से नाम पता पूछ रहा होगा इससे क्या होगा इससे आप उस पुलिस वाले के खिलाफ complaint कर सकती हो कि वो हमारी personal life में interfere कर सकता है उसके पास कोई अधिकार नहीं है कि हम हमारे उपर आकर हमारे से investigate कर रहा है उसके पास कोई अधिकार नहीं है आप उसकी complaint कर सकते हो अब जो है आपने सब कुछ पुलिस वाले को बता दिया फिर भी पुलिस वाले नहीं आपको arrest कर लिया इस condition में क्या होगा पुलिस वाले को थोड़ा सा बताया कानून की कानून पुलिस वाला थोड़ा सा गुसा हो गया कि तू मुझे कानून की बात बता रहा है तो उसने आपको arrest कर लिया एक बात ध्यान में रखना जब भी पुलिस वाला आपको arrest कर लिया उसके 24 गंटे के अंदर अंदर आपको magistrate के पास पेश करा जाएगा पहली बात तो जी पुल उन्होंने जो है आपको illegal detain करके रखा है चाहे उन्होंने आपको arrest करा एक दिन के लिए लेकिन वो illegal है अब पुलिस वाली ने आपको arrest कर लिया आपको 24 गंटे के अंदर magistrate में पेश करा जाएगा magistrate में पेश करने के बाद आप magistrate को सारी बात बता सकते हो sir कि हम ऐसे private room में थे हमने इनको जो है नाम पता बताया लेकिन फिर भी इन्होंने arrest कर लिया ओके सो जो investigate चलेगी जो है hotel room से भी आपने identification जो आपने ID cards होंगे उनको रखे होंगे तो वो भी आपके साथ जो as a proof में लग जाएंगे आप उनकी विसाहता ले सकते हो कि हमने जो है अपने ID card ID proof जो बाहर आगए जब आपको magistrate ने बरी कर दिया आपको छोड़ दिया तब आप उस पुलिस वाले के खिलाफ जो है complaint case फाइल कर सकते हो आपने complaint करनी कहाँ पे है सबसे पहली बात आपने उसकी जो वीडियो बनाई होगी images ली होगी आपने उस वीडियो को उस images को आपने अपन Commissioner of Police को वो क्या करेंगे वो आपके जो भी नजदीकी थाना होगा उसको जो है forward कर देंगे और आपने किसके खिलाफ complaint करी है पुलिस वाले के खिलाफ complaint करी है और दूसरा पुलिस वाला हमेशा पुलिस वाले की side ही लेगा तो आपको करना क्या है आपने उस वीडियो को mail करनी है अपने Commissioner को Commissioner of Police जो भी आपके जिले का होगा उसको CC कारबन कोपी में रखकर और टू बेजना है DGP जो भी आपके DGP Director General of Police होंगे उनको जो है आपने mail करनी है अब बात आती है mail ID कहां से मिलेंगी mail ID आपको जो है Google से मिल जाएंगी आप Google में सर्च कर सकते हो मारे जिले के Commissioner of Police की mail ID क्या है आपको वहाँ से सारा कुछ मिल जाएगा आपने एक application लिखनी है mail में ही application लिखिए आप mail में वीडियो टेच करिए आप उनको send करिए आपको 100% जो है अपकी complaint जो है सुनी जाएगी अगर फिर भी कुछ नहीं होता तो आप जो है court में भी case file कर सकते हो complaint file कर सकते हो उस पूलिस वाले के खिलाफ अगर फिर भी पूलिस कोई action नहीं लेते हैं तो court जो है हमेशे action लेगी ही लेगी उनका काम है action लेना इसके लिए आप अपने वकील से सायता ले सकते हो अगर आपको यार दोस्त है अगर आपको गिलेटिव है आप उनको कह सकते हो कि आप आपके भी हाफ पे वो application डाल दे court में अब इसके साथ ही आप जो है high court में भी written petition डाल सकते हो जो आपको एक दिन के लिए arrest करके रखा गया था इसके लिए आप जो है article 32 supreme court और article 226 high court में जो है written petition जो है डाल सकते हो और उस police वाले को जो है उस police वाले से compensation ले सकते हो और अगर magistrate था आपको लगा तो वो उसको suspend भी कर सकते हैं और उसको सजा भी दे सकते हैं ओके ये सारी बातें जो मैंने आपको बताई आपको यह follow गरनी है ओके आपको बिलकुल भी डरना नहीं है आपको यह गबराना नही चाहिए कि आप अपनी girlfriend के साथ अपने boyfriend के साथ room में जा रहे हो होटल में जा रहे हो तो आपको stay कर रहे हो वहाँ पे आपको डरना नहीं है चाहे आप unmarried हो अगर आप 18 साल से उपर हो तो यह आपको पास right है आप जो है उस police वाले को भी सकते हो कि supreme court ने living relationship को valid करार कर दिया है अब हमारी मर्जी है हम जिसके साथ मर्जी रहें चाहे society इसको गलत समझे लेकिन कानून इसको गलत नहीं समझता यह बात ध्यान में रखना यह obviously legal है आप चाहिए जैसे मर्जी बिना डरे चाहिए और आपको डनना भी नहीं चाहिए क्योंकि आपको अपनी अधिकारों के बारे में पता होना चाहिए अगर आपको यह वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो इस वीडियो को लाइक जरूर करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा उनको भी यह पता होना चाहिए उनको भी यह अपने अधिकारों के बारे में पता होना चाहिए इस वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को अभी तक अब यह तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीस सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दे ऐसी ही वीडियो जो हैं मैं आपके लिए लाता रहता हूँ और अगर आपको कोई डाउट है मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं मैं आपको कमेंट बॉक्स में ही रिपलाई करूँगा या फिर हो सके तो एक अलग से वीडियो जरूर लेकर आ आजाए और आप उस वीडियो को देख सेंगें